आज हम एक और फ्रेस्स सिखेंगे इंगलीष का, एक और फ्रेसल वर्ब को सिखेंगे, क्योंकि बहुत ज़्च जादा यूज होता है फ्रेसल वर्ब का speaking में, ठीक है? अगर आपको अच्छे speaking सिखनी है, अंग्रेजी बोलनी है, तो आपको इन फ्रेसल वर्ब को यूज करना ही पड़ेगा तो आज की जो फ्रेजल वर्ब है वो है एंड ओवर हैंड ओवर आपने सुना होगा शायद यह बहुत तारे गानों में भी यूज किया जाता है इसका है तो हैंड ओवर का मतलब होता है सोपना एक तो होता है देना तो इसके लिए तो हम क्या यूज करते हैं ग हैंड का मतलब हाथ और ओवर का मतलब उपर तो यहां हिंदी में कहीं भी हाथ और उपर का शब्द आपको नहीं मिलेगा क्योंकि यह फ्रेजल वर्प्स होती है और यह ऐसे ही यूज होती है तो सेंटर्स एक लिए लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए उसने प यहां वर्ब की तरह यूज हुआ है उसकी सेकंड पॉम का यूज है है अगर आपको पास इंपल टैंस नहीं आता है तो उसकी वीडियो भी मेरे चैनल पे है आप जाकर जरूर देखें आपको बहुत अच्छे से तमझ में आएगा तो आज हमने इस हैंड और प्रेजल वर् लाइक करें शेर करें और कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें थैंक यू सो माच